नमस्कार, VKBNews के इस खास पेशकश में आपका स्वागत है, जहां आप देख रहे हैं देश प्रदेश और दुनिया से जुड़ी कुछ खास चुनिंदा खबरें, वो भी मेरे साथ। अनलॉक करने के पहले मुंबई को पूरी तरह वैक्सीनेटेड किया जा रहा है। स्वास्थ्य मंत्री राजेश टोपे ने कहा कि दुनिया के कई देशों में अब लोगों को बिना मास्क के आने जाने की इजाजत दी गई है। हमने भी सेंट्रल और स्टेट कोविड टास्क फोर्स से इस बारे में रिपोर्ट मांगी है। तो कर्नाटक में शुरू हुआ हिजाब विवाद मुंबई तक आ पहुंचा है। यहाँ भी एक कॉलेज में महिलाओं के बुर्का, स्कार्फ और घूंघट पर प्रतिबंध लगाया गया है। वहीं नासिक जिले में एक व्यक्ति ने अपने दोस्त को जन्मदिन पर चांद का टुकड़ा गिफ्ट में दिया है। इसी बीच मुंबई से प्रवासियों को श्रमिक ट्रेन से भेजने को लेकर राजनीति गर्म है। लोकसभा में जहां इस मुद्दे पर प्रधानमंत्री ने कांग्रेस की खिंचाई की, वहीं भाजपा नेता सफाई दे रहे हैं कि प्रधानमंत्री के कहने का आशय अलग है। इसके अलावा राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद आज महाराष्ट्र के राजभवन में बनाए गए दरबार हॉल का उद्घाटन करेंगे।
अगले 10 दिनों में मुंबई पूरी तरह से वैक्सीनेट हो जाएगी और इसे देखते हुए महापौर ने फरवरी के अंत तक मुंबई को पूरी तरह से अनलॉक कर दिए जाने की बात कही है। दरअसल मुंबई में कोरोना से जंग में कारगर बनी कोरोना वैक्सीन की पहली खुराक सभी लाभार्थियों को देने का काम बीएमसी पहले ही पूरा कर चुकी है। अब दूसरी खुराक देने का काम भी शत प्रतिशत की ओर बढ़ चुका है और शेष महज करीब 3 से 4 फीसदी आबादी को दूसरी खुराक अगले 10 दिनों में देने का लक्ष्य बीएमसी ने रखा है। तो महाराष्ट्र के स्वास्थ्य मंत्री राजेश टोपे ने कहा कि दुनिया के कई देशों में अब लोगों को बिना मास्क के आने जाने की इजाजत दी गई है। खासतौर पर यूके ने अपने नागरिकों को बिना मास्क आवागमन की अनुमति दे दी है। महाराष्ट्र में भी इस विषय पर हमने सेंट्रल और स्टेट कोविड टास्क फोर्स से इस बारे में रिपोर्ट मांगी है। रिपोर्ट आने के बाद यदि सब कुछ सही रहा तो हम भी ये पैटर्न अपना सकते हैं। हालांकि उन्होंने ये भी कहा है कि फिलहाल कुछ दिनों तक हमें कोविड प्रोटोकॉल का पालन अनिवार्य रूप से करना होगा। बता दें कि तीसरी लहर के दौरान मुंबई में कोरोना के रोजाना करीब 10,000 केस सामने आ रहे थे। अब रोजाना मात्र 300 से 500 के करीब नए केस दर्ज हो रहे हैं। इनमें से भी 80% से अधिक मरीजों में रोग के कोई लक्षण नहीं है। उपचार के लिए बेहद कम मरीजों को अस्पताल में भर्ती करने की जरूरत पड़ रही है। नतीजतन अस्पतालों के 80% बेड खाली है। कर्नाटक में शुरू हुआ हिजाब विवाद मुंबई तक आ पहुंचा है। यहाँ भी एक कॉलेज में महिलाओं के बुर्का, स्कार्फ और घूंघट पर प्रतिबंध लगाया गया है। माटुंगा इलाके में मौजूद एमएमपी शाह कॉलेज में ये प्रतिबंध लगाया गया है। ये कॉलेज एसएनडीटी विश्वविद्यालय द्वारा संचालित किया जाता है। ये प्रतिबंध जुबानी तौर पर नहीं बल्कि कॉलेज की वेबसाइट और उनके प्रोस्पेक्टस पर दर्ज है।
जिसमें साफ तौर पर लिखा है कि आप बुर्का, दुपट्टा और घूंघट में कॉलेज परिसर में नहीं आ सकते। कॉलेज के प्रिंसिपल ने बताया कि उनका उद्देश्य किसी भी धर्म का मजाक उड़ाना नहीं है। उन्होंने बताया कि बीते वर्षों में लड़कियों के साथ छेड़खानी की घटनाएं सामने आई थी, जहां शरारती युवक चेहरा ढककर या बुर्का पहनकर कॉलेज परिसर में आकर छात्राओं के साथ छेड़खानी करते थे। इस घटना के बाद छात्राओं की सुरक्षा के लिहाज से हमने ये नियम बनाया था। इस नियम को बनाने के पीछे हमारा उद्देश्य सिर्फ इतना है कि छात्राओं का चेहरा एक दूसरे को दिखता रहे, ताकि किसी भी प्रकार की अप्रिय घटना ना होने पाए। उन्होंने ये भी कहा कि इस नियम को वापस लेने के कोई आसार नहीं है, क्योंकि हम किसी गलत मकसद से ऐसा नहीं कर रहे हैं। लेकिन कॉलेज के इस मनमाने कानून का विरोध अब मुंबई में भी शुरू होता हुआ नजर आ रहा है। तो समाजवादी पार्टी के विधायक रईस शेख ने चेतावनी दी है कि ये प्रतिबंध तुरंत हटाया जाना चाहिए, वरना हम कानूनी लड़ाई लड़ेंगे। उन्होंने इस संबंध में गृह मंत्री को भी पत्र लिख कार्रवाई की मांग की है। दोस्ती को लेकर हजारों अफसाने हैं। ये संसार के हर रिश्ते से अलग है। एक ऐसा सत्य है जिसकी व्याख्या होना अभी भी बाकी है। सच कहे तो दोस्ती एक ऐसा आकाश है जिसमें प्यार का चंद्र मुस्कुराता है, रिश्तों की गर्माहट का सूर्य जगमगाता है और खुशियों के नटखट सितारे झिलमिलाते हैं। अभी तक न जाने कितने चेहरे अलग अलग प्रतिमान गढ़ चुके हैं। ताज़ा मामला नासिक जिले का है। हरिश्चंद्र नाठे को जन्मदिन पर उनके दोस्त ऋषिकेश मुदले ने उन्हें चांद पर एक एकड़ जमीन गिफ्ट में दी है। दोस्ती में दिया गया ये तोहफा फिलहाल पूरे जिले में चर्चा का विषय बना हुआ है। महाराष्ट्र के नासिक जिले में हरिश्चंद्र नाठे रहते हैं। इलाके में एक सामाजिक कार्यकर्ता के रूप में इनकी पहचान है। डॉक्टरी की पढ़ाई कर रहे नाठे ने हाल ही में छत्रपति शिवाजी महाराज की एक पालकी भी निकाली थी, जिसकी काफी चर्चा हुई थी। इसी बात से खुश होकर उनके दोस्त ने उन्हें चांद पर एक एकड़ जमीन का गिफ्ट दिया है। चांद की इस जमीन को आधिकारिक और कानूनी रूप से इंटरनेशनल लूनार लैंड्स अथॉरिटी जरिए खरीदा गया है। फिलहाल नासिक जिले में इस गिफ्ट की चर्चा बड़े जोर शोर से हो रही है। किसी दोस्त को उसके जन्मदिन पर ऐसा तोहफा देने का शायद पहला ही मामला होगा। नाठे को जन्मदिन के दस्तावेजों के साथ जमीन का नक्शा और बोर्डिंग पास भी दिया गया है। दो दिन पहले प्रधानमंत्री मोदी ने लोकसभा में लॉकडाउन के दौरान मुंबई से प्रवासियों को श्रमिक ट्रेन से भेजने पर कांग्रेस की खिंचाई की, जिसे लेकर राजनीति गर्म है। कई लोगों का दावा है कि उस वक्त श्रमिक ट्रेन से प्रवासियों को उनके गांव भेजने का श्रेय बीजेपी नेताओं ने भी खूब लिया था। अब प्रधानमंत्री के लोकसभा में दिए भाषण से बीजेपी नेता असमंजस में है और सफाई दे रहे हैं कि प्रधानमंत्री मोदी के कहने का आशय अलग है। मुंबई बीजेपी के नेता संजय उपाध्याय ने कहा कि प्रधानमंत्री के कहने का मतलब है कि कांग्रेस ने प्रवासियों को मुंबई छोड़ने के लिए मजबूर किया था। अगर कांग्रेस और राज्य की सरकार में शामिल पार्टियां प्रवासियों के राशन की पर्याप्त व्यवस्था करती तो प्रवासी गांव नहीं जाते।
बांद्रा स्टेशन के बाहर हुआ जमावड़ा कांग्रेस की देन थी। उन्होंने कहा कि लोग पैदल जा रहे थे, इसलिए हमने श्रमिक ट्रेन से प्रवासियों को गांव भेजने में मदद की। याद रहे, मुंबई से जब श्रमिक ट्रेन शुरू हुई तब यूपी के प्रतापगढ़ से बीजेपी सांसद संगमलाल गुप्ता मुंबई में थे। उन्होंने प्रतापगढ़ के लिए श्रमिक ट्रेन शुरू करवाने का श्रेय भी लिया था और वे खुद स्टेशनों पर प्रवासियों को ट्रेन में बैठाते नजर आए थे। उनकी फेसबुक वॉल पर भी वीडियो उपलब्ध है। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद चार दिनों के महाराष्ट्र के दौरे पर हैं। अपने दौरे के दूसरे दिन राष्ट्रपति कोविंद आज महाराष्ट्र के राजभवन में बनाए गए नए दरबार हॉल का उद्घाटन करेंगे। इस मौके पर राष्ट्रपति की पत्नी सविता कोविंद, महाराष्ट्र के राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी, मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे, उप मुख्यमंत्री अजित पवार, अशोक चौहान समेत कई लोग मौजूद रहेंगे। बता दें कि राष्ट्रपति पिछले साल 8 दिसंबर को इस दरबार हॉल का उद्घाटन करने वाले थे, लेकिन उसी दिन तत्कालीन सीडीएस जनरल बिपिन रावत का हेलीकॉप्टर दुर्घटना में निधन हो गया था, जिसके बाद इस कार्यक्रम को स्थगित कर दिया गया था। राजभवन के इस नए हॉल में 750 लोगों के बैठने की क्षमता है। इस नए हॉल को लेकर लोगों में काफी उत्सुकता भी है। जानकारों के मुताबिक इसे आधुनिक ढंग से बनाया गया है और संवारा गया है। इसके उद्घाटन के बाद शनिवार को राष्ट्रपति कोविंद रत्नागिरी जिले के अंबाडवे स्थित बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव आम्बेडकर के स्मारक जाएंगे और उन्हें नमन करेंगे। इस दौरान राष्ट्रपति भारत रत्न बाबा साहेब आम्बेडकर विद्या मंदिर भी जाएंगे और बच्चों से रूबरू होंगे। यहाँ से 13 फरवरी को राष्ट्रपति हैदराबाद में श्री रामानुज सहस्राब्दी समारोह में शामिल होंगे और श्री रामानुजाचार्य जी की स्वर्ण प्रतिमा का अनावरण करेंगे।
वर्ष 2002 के गुजरात दंगे पर गुजरात फाइल्स नाम से किताब लिख चुकी पत्रकार राणा अयूब पर ईडी ने मनी लॉन्ड्रिंग का केस दर्ज किया है। आरोप है कि उन्होंने समाज कल्याण के लिए जुटाए गए पैसों में धोखाधड़ी की है। तो पटना में श्री गुरु गोविंद सिंह अस्पताल की जमीन की चार दीवारी के बाहर अतिक्रमण हटाने पहुंचे मजिस्ट्रेट को पुलिस की मौजूदगी में लोगों ने घसीटते हुए मारपीट की और गाली गलौज कर खदेड़ दिया। वहीं रईसों की रेस जारी है। अडानी समूह के मुखिया गौतम अडानी ने रिलायंस समूह के मुकेश अंबानी को फिर पछाड़ दिया है। वे फिर उनसे आगे निकल गए हैं। इस बीच सप्ताह के आखिरी कारोबारी दिन शुक्रवार को शेयर बाजार खुलते ही धड़ाम हो गया। बीते तीन दिनों से कारोबार में जारी तेजी पर ब्रेक लग गया। उधर देशद्रोह के एक मामले में वाराणसी में अपर सत्र न्यायाधीश ने पिंडरा विधानसभा से कांग्रेस प्रत्याशी अजय राय की अंतरिम जमानत अर्जी खारिज कर दी है। देश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
वर्ष 2002 के गुजरात दंगे पर गुजरात फाइल्स नाम से किताब लिख चुकी पत्रकार राणा अयूब पर ईडी ने मनी लॉन्ड्रिंग का केस दर्ज किया है। आरोप है कि उन्होंने समाज कल्याण के लिए जुटाए गए पैसों में धोखाधड़ी की है। फिलहाल अयूब के एक करोड़ सतहत्तर लाख रुपए जब्त कर लिए गए हैं। हिंदू IT cell के फाउंडर विकास सांकृत्यायन ने उनके खिलाफ एफआईआर दर्ज कराई है। इस मामले में राणा अयूब की तरफ से कोई जवाब नहीं आया है। दस्तावेजों के मुताबिक राणा अयूब ने चैरिटी के लिए ऑनलाइन क्राउड फंडिंग प्लेटफॉर्म केट्टो के जरिए 2020 और 2021 में दो करोड़ उनहत्तर लाख रुपए जुटाए थे। उस समय उन्होंने कहा था कि पूरी डोनेशन का हिसाब रखा गया है और एक भी पैसे का गलत इस्तेमाल नहीं किया गया है। अयूब ने 31 लाख रुपए के खर्च का ब्यौरा दिया है, जबकि दस्तावेजों की पड़ताल के बाद सामने आया कि फंड में से सिर्फ 17 करोड़ सड़सठ लाख रुपए ही खर्च किए गए हैं। जानकारी सामने आ रही है कि राणा अयूब ने राहत कार्यों में पैसा खर्च होने के सबूत देने के लिए फर्जी बिल बनवाए थे। निजी सफर के लिए किए गए खर्च को राहत कार्य के लिए बताया गया था। एजेंसी ने कहा कि जांच में साफ होता है कि राणा अयूब ने पूरी प्लानिंग और व्यवस्थित तरीके से चैरिटी के नाम पर फंड जुटाया था, लेकिन फंड का इस्तेमाल पूरी तरह चैरिटी के लिए नहीं हुआ। एजेंसी ने यह भी बताया कि राणा अयूब ने फंड्स में से 50 लाख रुपए फिक्स डिपॉजिट में जमा कराए और उन्हें राहत कार्य में इस्तेमाल नहीं किया। पटना में श्री गुरु गोविंद सिंह अस्पताल की जमीन की चार दीवारी के बाहर अतिक्रमण हटाने पहुंचे मैजिस्ट्रेट को पुलिस की मौजूदगी में लोगों ने घसीटते हुए मारपीट की और गाली गलौज कर खदेड़ दिया। भीड़ का आक्रोश देख निगमकर्मी वहां से जान बचाकर भाग निकले। नगर निगम के अजीमाबाद अंचल के कार्यपालक पदाधिकारी नूरुल हक शिवानी ने बताया कि टीम के साथ कुछ लोगों ने हाथापाई की है। इसकी जानकारी एसडीओ और नगर आयुक्त को दी गई है। दरअसल नगर निगम की जमीन पर बने संप हाउस के पास से अतिक्रमण हटाने के लिए कलेक्टर के आदेश पर मैजिस्ट्रेट, पुलिस बल और नगर निगम के अधिकारी और कर्मचारी जेसीबी के साथ पहुंचे थे। लोगों का आक्रोश देख निगमकर्मी जान बचाकर भागे। वहां मौजूद पुलिस बल ने भी अधिकारी को बचाने का प्रयास नहीं किया। काफी देर तक अफरा तफरी की स्थिति बनी रही। वार्ड पार्षद शोभा देवी और उनके प्रतिनिधि बलराम चौधरी ने बताया कि वार्ड संख्या 60 में खिरनी के पेड़ स्थित नगर निगम के भूखंड पर नया जलापूर्ति केंद्र बनना है। अतिक्रमण की वजह से एक साल से योजना बाधित है। अतिक्रमण की शिकायत वरीय अधिकारियों से की गई थी। मैजिस्ट्रेट राकेश कुमार टीम लेकर पहुंचे थे, जिनके साथ मारपीट की गई है। दोषी लोगों पर कानूनी कार्रवाई होगी। अडानी समूह के मुखिया गौतम अडानी ने रिलायंस समूह के मुकेश अंबानी को फिर पछाड़ दिया है। एक दिन पहले अंबानी ने एशिया के सबसे अमीर का ताज फिर हासिल किया था, लेकिन गौतम अडानी फिर उनसे आगे निकल गए। अंबानी अडानी के बीच भारत के नंबर वन अरबपति की होड़ भी पिछले हफ्ते से जारी है। Forbes real time billionaire index के मुताबिक गुरुवार को अडानी की संपत्ति में दो दशमलव एक अरब डॉलर की बढ़ोतरी हुई। इसके साथ ही अडानी एक बार फिर एशिया के सबसे बड़े अरबपति बन गए, जबकि बुधवार को भारत के सबसे बड़े अरबपति मुकेश अंबानी ने गौतम अडानी को पीछे छोड़ दिया था। विश्व के 10 शीर्ष अमीरों की सूची में अब अडानी इक्यानवे दशमलव दो अरब डॉलर की नेटवर्थ के साथ दसवें नंबर पर पहुंच गए, जबकि मुकेश अंबानी इक्यानवे दशमलव शून्य अरब डॉलर के साथ ग्यारहवें स्थान पर आ गए। तीन फरवरी को मुकेश अंबानी की संपत्ति का मूल्य एक दशमलव दो अरब डॉलर घट गया था। इस कारण अडानी बारहवें स्थान से चढ़कर दसवें पर पहुंच गए थे। इसी दिन मार्क जुकरबर्ग की कंपनी मेटा प्लेटफॉर्म्स इंक की नेटवर्थ में उनतीस अरब डॉलर की गिरावट आई थी। इस कारण जुकरबर्ग दुनिया के शीर्ष दस अमीरों की सूची से बाहर हो गए थे। अभी वह इक्यासी दशमलव चार अरब डॉलर की संपत्ति के साथ दुनिया के रईसों में तेरहवें स्थान पर है।
सप्ताह के आखिरी कारोबारी दिन शुक्रवार को शेयर बाजार खुलते ही धड़ाम हो गया। बीते तीन दिनों से कारोबार में जारी तेजी पर ब्रेक लग गया। बीएसई का सेंसेक्स कारोबार की शुरुआत में ही 650 अंक टूट गया और अट्ठावन के स्तर पर खुला। इसी तरह एनएसई के निफ्टी सूचकांक ने भी एक अंक की गिरावट के साथ 17,413 के स्तर पर कारोबार शुरू किया। इससे पहले गुरुवार को भारतीय रिजर्व बैंक की एमपीसी की बैठक के नतीजे घोषित होने के बाद शेयर बाजार में उछाल आया था और ये तेजी कारोबार के अंत तक जारी रही थी। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का 30 शेयरों वाला सेंसेक्स 460 अंक की बढ़त लेते हुए अट्ठावन के स्तर पर बंद हुआ था। वहीं नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का निफ्टी सूचकांक भी 142 अंकों की जोरदार तेजी लेते हुए 17,606 के स्तर पर बंद हुआ था। दरअसल भारतीय शेयर बाजार पर काफी हद तक ग्लोबल मार्केट के प्रदर्शन का भी असर पड़ता है। अमेरिकी शेयर बाजार में गुरुवार को बड़ी गिरावट आई थी। इसके अलावा फ्रांस के बाजार भी लाल निशान पर बंद हुए थे, जबकि जर्मनी और ब्रिटेन में बढ़त दिखी थी। एशियाई बाजारों की बात करें तो सिंगापुर निफ्टी 11 फरवरी की सुबह एक फीसदी से ज्यादा की गिरावट पर था, जबकि जापान के निक्केई में शून्य दशमलव बयालीस फीसदी तक बढ़त दिख रही थी। इसके अलावा ताइवान, हांगकांग, दक्षिण कोरिया और शंघाई के स्टॉक मार्केट भी लाल निशान पर कारोबार कर रहे थे। निवेशकों की मुनाफा वसूली के कारण सुबह साढ़े नौ बजे सेंसेक्स छह सौ अट्ठासी अंक और निफ्टी 202 अंक की गिरावट पर कारोबार कर रहा था। उम्मीदों के इस बाजार में यूक्रेन की तनातनी का भी असर माना जा रहा है। अगले कुछ दिन तक उथल-पुथल के आसार है। वाराणसी में देशद्रोह का मामला गरमाने लगा है। अपर सत्र न्यायाधीश ने देशद्रोह के मामले में पिंडरा विधानसभा से कांग्रेस प्रत्याशी अजय राय की अंतरिम जमानत अर्जी खारिज कर दी है। अजय राय ने कुछ दिन पूर्व पिंडरा विधानसभा में जनता को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री मोदी और यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ के खिलाफ आपत्तिजनक टिप्पणी की थी। जनसभा में अजय राय ने कहा था कि आप सभी लोग नमक इकट्ठा किए रहना, सात मार्च को मोदी और योगी को जमीन में गाड़ दिया जाएगा। पूर्व विधायक का ये बयान सोशल मीडिया पर वायरल होने के बाद फुलपुर थाने में राजद्रोह सहित कई गंभीर धाराओं में मुकदमा दर्ज हुआ था। अपर सत्र न्यायाधीश सीताराम चौरसिया की अदालत ने तथ्यों और परिस्थितियों को देखते हुए अजय राय की अंतरिम जमानत की अर्जी खारिज कर दी और जमानत देने से इनकार कर दिया। अजय राय की अंतरिम जमानत दिए जाने का विरोध अभियोजन पक्ष ने किया और कहा कि फुलपुर में अजय राय के द्वारा अमर्यादित भाषा का प्रयोग किए जाने से लोगों के बीच शत्रुता और घृणा फैल सकती है। जानकारों का भी कहना है कि राजनीति में शब्दों की मर्यादा तार-तार होने लगी है। इस तरह के बयान समाज में बातचीत के स्तर में भी भारी गिरावट की तरफ इशारा करते हैं। वैसे याद रखना चाहिए कि जब चुनावी माहौल में हमले किए जाएंगे तो पलटवार भी होगा और इस पलटवार में मर्यादा का ख्याल कोई शायद ही रख सकेगा।
यूक्रेन को लेकर स्थिति गंभीर हो गई है।
अमेरिका और रूस दोनों ही जिद पर अड़े हैं। इसी बीच राष्ट्रपति जो बाइडेन ने नया बयान जारी कर अमेरिकी नागरिकों से तुरंत यूक्रेन छोड़ने को कहा है, तो रूस ने बेलारूस में युद्धाभ्यास शुरू कर दिया है। वहीं फ्रेंच नेशनल असेंबली में प्रतिस्पर्धी खेलों में हिजाब जैसे प्रतीकों पर बैन का प्रस्ताव खारिज हो गया है। इस मामले पर राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रों की पार्टी ने प्रस्ताव को समर्थन नहीं दिया। दूसरी तरफ अच्छी खबर यह है कि अत्याधुनिक सुविधाओं से युक्त लग्जरी बस में जल्द ही आप दिल्ली से लंदन तक का सफर कर सकेंगे। भारत म्यांमार सीमा पर आवाजाही सामान्य होने के साथ इसे चालू कर दिया जाएगा। उधर अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा एक रॉकेट की मदद से मंगल ग्रह से मिट्टी और चट्टानों के नमूने लाएगी। तनाव इस बात का है कि चीन और पाकिस्तान ने मिलकर म्यांमार को अपने पाले में लाने की कोशिशें तेज कर दी है। म्यांमार ने पाकिस्तान के साथ सैन्य हथियारों की खरीद की डील पर आगे बढ़ने का फैसला लिया है। दुनिया भर की इन खास खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
यूक्रेन के मुद्दे पर अमेरिका और रूस के बीच लगातार बढ़ते तनाव के बीच राष्ट्रपति जो बाइडेन ने नया बयान जारी किया है। बाइडेन ने अमेरिकी नागरिकों से तुरंत यूक्रेन छोड़ने को कहा है, तो रूस ने बेलारूस में युद्धाभ्यास शुरू कर दिया है। उसने पूरे बेलारूस में अपने टैंकों को घुमाया। इसके साथ ही यूक्रेन पर रूसी हमले की आशंका और गहरा गई है। यह नाटो और पश्चिमी देशों के लिए रूस की नई चेतावनी है। उधर नाटो ने कहा है कि रूस की मिसाइलें, भारी तोपखाना व मशीन गनों के जवानों की तैनाती यूरोप के लिए खतरनाक क्षण है। सोवियत संघ के पतन के 30 साल बाद यह हालात बने हैं। जर्मनी के चांसलर ओलाफ स्कॉल्ज ने रूस को चेतावनी दी है कि वह तनाव बढ़ाकर पश्चिमी सहयोगियों के सब्र का इम्तिहान न ले। हम सभी के लिए यह नाजुक स्थिति है। रूस हमारी एकता को कमजोर न समझे। हम यूरोपीय संघ व नाटो के साथ एकजुट है। बेलारूस में रूसी सैन्याभ्यास 20 फरवरी तक चलेगा। इस बीच अमेरिकी अनुमानों के अनुसार यूक्रेन सीमा पर रूसी सेना की तादाद बढ़कर करीब एक दशमलव तीस लाख तक पहुंच गई है। वहां दर्जनों युद्ध ब्रिगेड तैनात कर दी गई है। पश्चिमी नेता इस प्रयास में जुटे हैं कि रूस के साथ बातचीत के रास्ते बंद न हो। वे चाहते हैं कि नाटो के विस्तार को लेकर रूस की चिंताओं व शिकायतों को सुना जाए। नाटो पूर्वी यूरोप के देशों व यूक्रेन व अन्य पूर्व सोवियत देशों को सदस्यता देना चाहता है। रूस इसका कड़ा विरोध कर रहा है। कर्नाटक में इन दिनों स्कूलों और कॉलेजों में हिजाब पर बैन लगाने की मांग जोर पकड़ रही है। इस बीच फ्रांस से खबर आई है कि फ्रेंच नेशनल असेंबली में प्रतिस्पर्धी खेलों में हिजाब जैसे प्रतीकों पर बैन का प्रस्ताव खारिज हो गया है। इस मामले पर राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रों की पार्टी ने प्रस्ताव को समर्थन नहीं दिया। फ्रांस में अप्रैल 2022 में राष्ट्रपति चुनाव होने हैं। वहीं इस प्रतिबंध को लेकर मुस्लिम फुटबॉल खिलाड़ी विरोध जता रही है। हिजाब प्रतिबंध को लेकर प्रस्ताव था कि मैच खेलने के दौरान खिलाड़ी ऐसी कोई चीज़ नहीं पहन सकते जिससे उनकी धार्मिक पहचान जाहिर होती हो। इनमें मुस्लिम महिलाओं द्वारा पहना जाने वाला हिजाब और यहूदी लोगों द्वारा लगाई जाने वाली खास टोपी किप्पा भी शामिल है। बता दें कि फ्रेंच सीनेट में दक्षिणपंथी रिपब्लिकन पार्टी का वर्चस्व है। यह पार्टी जनवरी 2022 में एक प्रस्ताव लाई जिसमें कहा गया था कि सभी प्रतिस्पर्धी खेलों में ऐसे प्रतीकों पर बैन रहेगा जिससे किसी खिलाड़ी की धार्मिक पहचान उजागर हो, लेकिन यह प्रस्ताव निचले सदन से ही पास नहीं हो पाया।
9 फरवरी को संसद में यह प्रस्ताव खारिज कर दिया गया। फ्रांस में हिजाब को लेकर महिलाओं का समर्थन कर रही संस्था ले हिजाबुस ने फ्रेंच फुटबॉल फेडरेशन के प्रतिबंध को कानूनी चुनौती दी है और दलील में कहा कि इस तरह का प्रतिबंध भेदभाव करता है। अत्याधुनिक सुविधाओं से युक्त लग्जरी बस में जल्द ही आप दिल्ली से लंदन तक का सफर कर सकेंगे। भारत म्यांमार सीमा पर आवाजाही सामान्य होने के साथ इसे चालू कर दिया जाएगा। उम्मीद है कि इसी साल सितंबर में पहली बस अपनी मंजिल के लिए रवाना हो जाएगी। इसके संभव होने से छियालीस साल बाद यह दूसरा मौका होगा जब लोगों को दिल्ली से लंदन के लिए बस सेवा का लुत्फ उठाने का मौका मिलेगा। इसके करीब पंद्रह लाख के पैकेज में सफ़र का टिकट, वीज़ा और अलग अलग देशों में ठहरने की सुविधा सरीकी सभी सेवाएं शामिल है। दरअसल एक ब्रिटिश कंपनी ने उन्नीस में वाया दिल्ली लंदन कोलकाता के बीच बस सेवा की शुरुआत की थी। कुछ वर्ष बाद बस के दुर्घटनाग्रस्त होने पर एक ब्रिटिश यात्री ने डबल डेकर बस बनाकर दोबारा सिडनी भारत लंदन के बीच बस सेवा शुरू की, जो 1976 तक चलती रही। उस वक्त ईरान के अंदरूनी हालात और भारत पाकिस्तान के बीच के तनाव की स्थिति को देखते हुए बंद कर दिया गया। एक बार फिर भारत की एक निजी कंपनी इस दिशा में काम कर रही है, जिस वजह से पुरानी बस सेवा बंद हुई थी, उससे बचने के लिए बस का पुराना रूट बदल दिया गया है। पाकिस्तान व अफगानिस्तान की जगह अब इसे म्यांमार, थाईलैंड, चीन, किर्गिस्तान होते हुए फ्रांस तक ले जाया जाएगा। इंग्लिश चैनल पार करने के लिए क्रूज का सहारा लिया जाएगा। अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा एक रॉकेट की मदद से मंगल ग्रह से मिट्टी और चट्टानों के नमूने लाएगी। इसे बनाने के लिए एजेंसी ने Lockheed Martin Space Littleton company को जिम्मा सौंपा गया है। यह कंपनी मार्स एसेंट व्हीकल बनाएगी। इसके जरिए मंगल की सतह से अंतरिक्ष में यान तक चट्टानों, मिट्टी और हवाओं के नमूनों को पहुंचाया जाएगा। इन नमूनों को पृथ्वी तक लाने की तैयारी मार्स सैंपल रिटर्न प्रोग्राम के तहत होनी है, जिसकी भी तैयारियां चल रही है। इस काम के लिए यह पहली रोबोटिक यात्रा होगी और एमवी को मंगल तक भेजा जाएगा। किसी दूसरे ग्रह से प्रक्षेपित किया जाने वाला यह पहला रॉकेट होगा। विशेषज्ञों का कहना है कि यह पहली बार होगा जब किसी दूसरे ग्रह से नमूने पृथ्वी पर आएंगे। एक बार पृथ्वी पर पहुंचने के बाद इनका अध्ययन हो सकेगा। लैंडर को साल 2026 के शुरुआत में नासा के केनेडी स्पेस सेंटर से प्रक्षेपित किया जाएगा। इसमें जमीन से सहयोग लेने वाले उपकरण भी शामिल होंगे। नासा के विशेषज्ञों का कहना है कि यह केवल मंगल ग्रह पर कोई यान भेजने जैसा अभियान नहीं है, बल्कि मंगल से भी प्रक्षेपित होकर वापस आने का अभियान है। इससे इस बात की भी पुष्टि हो सकेगी कि क्या मंगल पर कभी जीवन रहा था या नहीं। इसके अलावा भी इन नमूनों से बहुत से रहस्यों से पर्दा उठ सकेगा। परसिवियरेंस नासा की ओर से मंगल पर उतारा गया दूसरा एक टन वजन का रोवर है।
चीन और पाकिस्तान ने मिलकर भारत के पड़ोसी देश म्यांमार को अपने पाले में लाने की कोशिशें तेज कर दी है। म्यांमार ने पाकिस्तान के साथ सैन्य हथियारों की खरीद की डील पर आगे बढ़ने का फैसला लिया है। इसके लिए जल्द ही म्यांमार का डेलीगेशन पाकिस्तान का दौरा करेगा। इससे पहले एक सीनियर लेवल का डेलीगेशन म्यांमार से पाकिस्तान जाएगा, जो शिपमेंट से पहले हथियारों का निरीक्षण करेगा। जानकारों का कहना है कि चीन के दखल से पाकिस्तान को म्यांमार से यह बड़ी डील करने में मदद मिली है। रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान से म्यांमार हवा से सतह पर मार करने वाली मिसाइलों को खरीदने पर भी विचार कर रहा है। दरअसल चीन की ओर से बैन के चलते म्यांमार सीधे ड्रैगन से इनकी खरीद नहीं कर सकता है। म्यांमार में तख्तापलट के बाद आए सैन्य शासन से पाकिस्तान लगातार अपनी करीबी बढ़ाने की कोशिश कर रहा है। दरअसल इसके पीछे चीन भी एक वजह है, जो अपने हथियारों का बड़े पैमाने पर निर्माण पाकिस्तान में भी कर रहा है। खासतौर पर मेंटेनेंस और ओवरहॉलिंग का काम पाकिस्तान में हो रहा है। ऐसे में वह अपनी डिफेंस सेल भी पाकिस्तान के जरिए ही म्यांमार में करने की कोशिश में है। पाकिस्तान के डिफेंस डील को आगे बढ़ाने में म्यांमार के पूर्व सैन्य तानाशाह जनरल ने विन के पोते आए ने विन का हाथ है। इस डिफेंस डील पर पिछले साल से ही काम चल रहा था।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।